हेलो नमस्कार प्यारे बच्छों इस तरह के कुश्चन को कैसे हल करें यहां पर आपको क्या दे रखा है बिंदू ओं माइनस तीन दस और छै माइनस आठ को जोडने वाले रेखा खंड तो यह आपका एक रेखा खंड है देखिए जो क्या है इसको ए बिंदू मान लिया और है बी बिंदू है रेखा कंड को बिंदू यह कोई एक तीसरा बिंदू पी बिंदू है जो किस अनुपात में विवाजित करता है यह हमें ग्याद करना है तो हमने क्या मान लिया यह इसको के अनुपात एक में विवाजित करता है देखिए जब भी आपको किस अनुपात मे उसको मान लेंगे, तो हम क्या लिखेंगे, हल मैं माना के अनुपात, पूरा लिखते हैं, बिंदू को, बिंदू, बिंदू को, बिंदू को, बिंदू को, के अनुपात में विबाजित करता है, अनुपात में विबाजित करता है, इस अनुपात में विबाजित करता है, अब देखें, हम अपने फॉर्मले जानते हैं, फॉर्मला क्या है, सूतर से, यहां लिखेंगे, सूतर से, एक्स बराबर क्या रहता है, एम उन एक्स टू, एम टू, एक्स वन बट्य, एम वन प्लस एम टू, यह आपके फॉर्मूले रहते हैं, तो, एक्स का बाद कितना है, यहां पर pandemia है, देखेंगे, यह जो एक्स है, किसका होता है, इस बिंदू करने देशांग होता है जो आपका अनुपात में विभाजित कर रहा है अनुपात में कौन विभाजित कर रहा है पी विभाजित कर रहा है तो ये x क्या है पी करने देशांग ये धहां रखे है पहली इस्तान पे कौन आता है x करने देशांग कितना है माइनस एक, M1 की जगे आपका K X2, यह आपका X1 Y1 है, यह X2, Y2 है X2 कितना है? 6 M2, कितना है? 1, यह M1, M2 है कितना है? 1 और X1 का value कितना है? माइनस का 3 तिक यह value आपको अच्छे से रखनी आने चीए नीचे M1 प्लस M2, यहनी K प्लस 1, आगे हल करें, इसको यहां बेज़ेंगा तो इस माइनस 1 की गुणा में आजएगा यहां बटे में है, तो इस तरह किस में आएगा? गुणा में आएगा, यह ध्यांद रखें तो माइनस K, माइनस 1 आगया यह कितना है? 6 K यहां से कितना आगया? माइनस का 3 प्लस माइनस माइनस होता, 1 गुणा 3 तीन आगया ओके, यहां तक कोई दिकत नहीं है अब हम K को इस तरफ बेज़ देते हैं ठीके? तो यह K यहां माइनस का है यहां 6 K को यहीं रखा यह K माइनस का है इस तरफ आकर प्लस का हो गया 6 K को हमने यहीं रखा इसी के साथ माइनस 3 को हमने यहां भेज़ दिया और माइनस 1 को हमने यहीं रखा जिसको यहीं रखेंगा उसको पहले यहां लिख दिना माइनस 3 यहां आएगा तो माइनस का है आ गया, दो बट्टे, साथ आ गया, ओके, अब देखे, इसको हम क्या लिख सकते हैं, के बट्टे एक लिख सकते हैं, ठीके तो हम के अनुपात एक करेंगे, तो बराबर कितना आएगा, के बराबर कितना हैं, देखे, के बराबर, उपर का उपर के सीध में आएगा, नीचे का बस आपको समझाना चाहिए